नमस्ते मेरे प्यारे बच्चों, मैं सीमा सिंह anand tutorial में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की पाठशाला में हम कक्षा दूसरी विषय हिंदी हिंदी विषय में आज हमारा पाठ पाँच, शब्दों का संजाल। बच्चों, इसमें आपको जो दिख रहे हैं ना अक्षर, ये बारह खड़े के अक्षर है, ठीक है। अब इसको हम बाद में देखेंगे, पहले हम नीचे देखते हैं। चुन चुन कर पढ़। अभी यहाँ पे क्या लिखा है बच्चों? वर्ग। यहाँ पे क वर्ग है, च वर्ग है, ट वर्ग है, ता वर्ग है और प वर्ग है। तो बच्चों क वर्ग में देखो ये आता है क, ख, ग, घ, अंगा, ये क वर्ग में आते हैं। और च वर्ग में आता है च, छ, ज, झ, ञ। अब ट वर्ग में देखो ट, ठ, ड, ढ, अड़ा, ये सब ट वर्ग में आते हैं। त, थ, द, ध, न, ये सब त वर्ग में आते हैं। प, फ, ब, भ, म, ये सब प वर्ग में आते हैं। अब आपको ये समझ में आ गया कि प वर्ग में क्या आता है, त वर्ग में क्या है, ठीक है। अब दूसरा आता है पंचमाक्षर ध्वनि। आप बोलोगे कि ये पंचमाक्षर ध्वनि क्या है टीचर, तो मैं आपको बताती हूँ बच्चों। देखो बच्चों, ये क वर्ग है। क वर्ग में जो पांचवा अक्षर होता है उसे हम पंचमाक्षर ध्वनि कहते हैं। अब ये क वर्ग है, चलो हम देखते हैं क वर्ग में पांचवा अक्षर क्या आता है। क, ख, ग, घ, अंगा। तो ये पांचवा अक्षर क्या है? अंगा। देखो एक, दो, तीन, चार, पांच। पांचवा अक्षर क्या है? अंगा। तो ये जो अंगा है ये पंचमाक्षर ध्वनि है, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो च वर्ग में पांचवा अक्षर क्या है? पांचवा अक्षर है या। च, छ, ज, झ, या। पांचवें अक्षर पे क्या आता है? या। तो ये पंचम अक्षर है। और ट वर्ग में ट, ठ, ड, ढ, अड़ा, ये पांचवा अक्षर है, ये है पंचम अक्षर। और त वर्ग में त, थ, द, ध, न, जो ना है ये पांचवें नंबर पे आता है, इसलिए इसे पंचमाक्षर ध्वनि कहते हैं। और प वर्ग में प, फ, ब, भ, म, जो म है ये पांचवें नंबर पे आता है, इसलिए इसे पंचमाक्षर ध्वनि कहते हैं।
अब इन जो पंचमाक्षर ध्वनि है, इन सब में हल की मात्रा लगी है मतलब आधा करके लिखा हुआ है। बच्चों, आप लोग कक्षा पहली में देखो, कक्षा पहली में हम लोगों ने हल लगाकर जुड़े हम, ये हम पहली कक्षा में पढ़ चुके हैं। जैसे ये हट्टी, ये देखो ड, ड में हल लगा दिया मतलब आधा ड और डी, हड्डी, गद्दा, गट्ठा, द्वार, पाठ्य पुस्तक, लट्टू, ये सब में हमने क्या किया है? हल लगाकर बनाए हैं। ठीक है, ये देखिए ट, ठ, ड, ढ, द, ह, सब में हल लगाया हुआ है। ठीक है, तो ये हम पहली कक्षा में पढ़ चुके हैं। कोई अक्षर अगर हमें आधा लिखना होता है तो हम उसमें हल लगा देते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे भी देखो अंगा, इया, अड़ा, न, म, सब में हल लगा दिया गया है, आधा करके लिखा गया है। अभी यहाँ पे देखो बच्चों, कंगन, तो कंगन में अंगा, ये जो अंगा है ना, अंगा, इसकी ध्वनि सुनाई देती है, ध्यान से सुनिए, कंगन। अभी ये चंचल, चंचल में इया सुनाई देता है, चंचल आता है ना। झंडा, नन, ना की ध्वनि सुनाई दे रही है, आधा ना, नंदन, मुंबई, इसमें आधा म सुनाई दे रहा है। तो ये शब्द बने हुए हैं बच्चों, ये शब्द हैं। इन शब्दों से हमें क्या करना है? वाक्य बनाना है। तो यहाँ पे देखो कंगन, कंगन शब्द से वाक्य बना हुआ है, मुझे कंगन बहुत प्रिय है, मतलब कि मुझे कंगन बहुत अच्छा लगता है। प्रिय है मतलब बहुत अच्छा लगता है। बच्चों, ये जो कंगन है इसे हम कहाँ पहनते हैं? कंगन को हम हाथों में पहनते हैं। अब हमारा दूसरा शब्द है चंचल। चंचल, तो इसका वाक्य बना है मुक्ता बहुत चंचल है। मुक्ता एक बच्ची है, एक लड़की है, वो बहुत चंचल है। चंचल मतलब उसको एक जगह बिठा दो ना तो वो वहां से उठ के दूसरी जगह चले जाएगी। ऐसे बच्चों को हम कहते हैं कि ये बहुत चंचल है।
झंडा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। बच्चों, हमारा जो झंडा है उसे तिरंगा कहते हैं। तिरंगे में तीन रंग होता है हमारे झंडे में, सबसे ऊपर नारंगी रंग, फिर बीच में सफेद और नीचे हरा। और जो सफेद रंग होता है उसके बीच में अशोक चक्र बना रहता है नीले रंग का, है ना। झंडा ऊंचा रहे हमारा, हमारा झंडा हमेशा ऊंचा रहे। नंदन, नंदन अच्छा खिलाड़ी है। नंदन एक बच्चे का नाम है, लड़के का नाम है और कहा जा रहा है कि जो नंदन है वो बहुत अच्छा खिलाड़ी है। मुंबई, मुंबई महानगरी है। बच्चों, जहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं उसे महानगर कहते हैं। चालीस पचास लाख से लोग जहाँ पे रहते हैं उसे महानगर कहते हैं। तो जो हमारी मुंबई है वो महानगरी है। तो बच्चों, आप लोगों को कौन से वर्ग में कितने अक्षर है ये समझ में आ गया है। पंचमाक्षर ध्वनि किसे कहते हैं ये भी आपको पता चल गया है। और पंचमाक्षर ध्वनि में आधा हल लगाकर ये शब्द बने हैं और इन शब्दों का उपयोग हमने किया है। अब बच्चों हम स्वाध्याय करेंगे, ठीक है। स्वाध्याय सुनो और दोहराओ। जो मैं बोलूंगी वो आपको सुनना है और मेरे साथ में दोहराना है। अंकुश, चंचल, मंथरा, चंपा, अंतरा, पंखुड़ी, वंचित, गुंफन, बंटी, कंठिका। पढ़ो और समझो। कंगन, गुंजन, सुगंधा, नंदू, अंबिका, घंटी, मंजरी, पंडरी, रंभा, चंडिका। तीसरा, संगणक और उसके भागों को देखो और चर्चा करो। बच्चों, संगणक मतलब कंप्यूटर। बच्चों, ये चित्र किसका है? ये चित्र है मॉनिटर, ठीक है। मॉनिटर कंप्यूटर का एक आउटपुट डिवाइस है जो एक तार के जरिए सीपीयू से जुड़ा होता है।
यह टीवी की तरह होता है। देखो, टीवी की तरह दिख रहा है ना, जो मॉनिटर होता है ये टीवी की तरह होता है। इसका मुख्य काम सीपीयू में चल रही प्रक्रियाओं को दिखाना है। इसका मुख्य काम क्या है? जो सीपीयू में चल रही प्रक्रियाएं हैं उसको दिखाना है। ठीक है बच्चों, ये चित्र क्या है? इस चित्र को हम बोलते हैं सीपीयू। सीपीयू को कंप्यूटर का दिमाग भी कहते हैं। सीपीयू को कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग माना जाता है। फिर ये क्या है बच्चों? ये है कीबोर्ड। इसे कहते हैं कीबोर्ड। कीबोर्ड एक इनपुट डिवाइस है। ये डाटा को इनपुट करने का काम करता है। इसका उपयोग कंप्यूटर को निर्देश देने के लिए किया जाता है। इसकी मदद से हम लिखने का काम करते हैं। हमें जो भी लिखना रहता है हम कीबोर्ड पर लिखते हैं। ठीक है बच्चों, उसके बाद ये है माउस। ये क्या है बच्चों? माउस है। देखो चूहे की तरह माउस है ना, चूहे की तरह दिखता है। इसे क्या कहते हैं? माउस। ये चूहे की ही तरह दिखता है। ये देखो चित्र में आपको दिखाई दे रहा है ना। हम्म, माउस का इस्तेमाल मुख्य रूप से मॉनिटर पर आइटम को चुनने, उसे खोलने और बंद करने के लिए किया जाता है। माउस के जरिए हम कंप्यूटर को निर्देश देते हैं। फिर उसके बाद ये है स्पीकर। ये किसका चित्र है? देखो ध्यान से बच्चों, ये क्या है? ये है स्पीकर। ये एक आउटपुट डिवाइस है। जो स्पीकर होता है ये एक आउटपुट डिवाइस होता है जो कंप्यूटर से ली गई सारी जानकारी को यूजर तक पहुंचाता है। यह आपके कंप्यूटर में केबल या वायरलेस तरीके से कनेक्ट हो जाता है, जोड़ दिया जाता है। कुछ कंप्यूटर में स्पीकर उनके अंदर ही पहले से रहते हैं। कुछ कंप्यूटर ऐसे होते हैं कि जिसके अंदर पहले से ही स्पीकर होता है। आगे चौथा, लिखो। शब्दों के संजाल में आए बच्चों के नाम। बच्चों, ये जो हमारा शब्दों का संजाल है, इसमें बहुत सारे बच्चों के नाम आए हैं, तो हमें उसमें से नाम लिखना है। तो चलो हम ढूंढते हैं बच्चों के नाम। अभी देखो बच्चों, सबसे पहले ये देखो बच्चों, सुगंधा, एक नाम ये हो गया, ठीक है। इसको हम यहाँ पे लिख देंगे सुगंधा। अब दूसरा नाम देखेंगे बच्चों हम, ठीक है। देखो दूसरा नाम ये देखो बच्चों, रंभा, ये दूसरा नाम है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे रंभा। अब आगे देखो, देखो रंभा के आगे ही है मंजरी, है ना। ऐसे हमें गोल करना है और वो नाम हमें यहाँ पर लिखना है मंजरी। अब उसके बाद देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, नंदू, ये भी बच्चों का नाम है। आपको भी इसको ऐसे सर्कल करना है, गोल करना है। अब हम यहाँ पे लिख देंगे नंदू। और देखो बच्चों, ये देखो बच्चों, मंथरा, है ना, दिखाई दिया आपको मंथरा। हम ये भी इधर लिख देंगे बच्चों, मंथरा, ठीक है। ये गलत हो गया, इसको मैं नीचे लिख देती हूँ ताकि बच्चे गलती ना करें। मंथरा। आगे देखते हैं। और देखो बच्चों, हाँ ये देखो बच्चों, यहाँ पे भी एक नाम है नंदिनी, ठीक है। अब ये नाम हम यहाँ पे लिख देते हैं नंदिनी। और नाम देखो बच्चों, और नाम हमें देखना है। हाँ बच्चों, ये देखो, आपको दिखाई दिया चंपा, हमने यहाँ पे लिख दिया चंपा।
ठीक है? अब देखो बच्चों, और कौन सा नाम है जो अभी तक हमने लिखा नहीं है? ये देखो बच्चों, यहाँ से अंजना। हमने अंजना नाम नहीं लिखा ना? हाँ नहीं लिखा है। अंजना। तो हमने कितने बच्चों के नाम लिखे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ। अब बाकी जो बच गए हैं, वो नाम आप ढूंढ कर लिखो। ठीक है बच्चों, बाकी का काम मैंने आपको दिया है, वो आपको ढूंढ कर लिखना है। इसमें और भी बहुत सारे बच्चों के नाम हैं जो आपको ढूंढ कर लिखना है। पांचवा, पूरी वर्णमाला क्रम से सुनाओ। तो पूरी वर्णमाला आप लोगों को मुझे लिख कर दो बच्चों, ठीक है? आगे, अब ये लड़का आपसे कुछ पूछ रहा है, तुम पानी की बोतल में बचे पानी का क्या करते हो? बच्चों, जब आप स्कूल जाते हो तो आप पानी का बोतल लेके जाते हो ना पानी पीने के लिए, लेके जाते हो ना? हम्म तो आप पानी पीते हो और पानी बच जाता है। आपके बोतल से आप पानी पीते हो लेकिन उसमें कुछ पानी बच जाता है, तो आप जो बचा हुआ पानी है उसे क्या करते हो? आप इस प्रश्न का उत्तर मुझे कमेंट करके बताइए कि बचे हुए पानी का उपयोग आप क्या करते हो। आपने स्कूल में पानी लेके गए हो, आपने पिया और थोड़ा पानी बच गया है, तो बचा हुआ पानी का आप क्या करते हो? ये आप मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है? अब ये लड़की क्या पूछ रही है, क्या तुम गिलास में जितना चाहिए उतना ही पानी लेते हो? ये लड़की पूछ रही है कि तुम गिलास में जितना तुम्हें चाहिए, जितना तुम्हें पीना है उतना ही पानी लेते हो कि पूरा भर के लेते हो? तो इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आप मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है बच्चों? तो हमारी जो आज की पाठशाला है वो यहीं पे समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए। अगर आप मेरी पाठशाला देखते हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप मेरे पाठशाला को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो घंटे का चित्र है उसे ऑन कर दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो डालूं वो सबसे पहले आपको मिले और आप सभी बच्चे अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सको। ठीक है बच्चों, अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।